सद्गुरू, जब आप इतने बड़े प्रोजेट्स करते हैं, एक तरह से सोशल मीडिया पर आपकी पहुँच कमाल की है, डिजिटल मीडिया पर आपकी जैसा दूसरा और कोई नहीं है, तो जब ऐसा होता है, तो आपके हिस्से में, मेरा बतलब है, हमेशा थोड़ी बहुत आईगी ही, ओ, थोड़ी नहीं, आप क्या कह रहा हैं, थोड़ी, ऐसा कोई आरोप नहीं, जो मुझ पर ना लगाया हो, और जो अपशब्द ना कहें गए हो, सभी चीज़ों होती है, पर ये उनका दिमाग है, मैं क्या कर सकता हूँ, नई पर मेरा मतलब है, अभी हाल ही में मैंने किसी एक का विडियो देखा, मैं उसका नाम भूल रहा हूँ, यूट्यूपर उसके चार करोड फॉलोर्स है, मुझे लगता ये शायद कैली, कैरी मेनाटी, कैरी मेनाटी, यूट्यूपर चार करोड फॉलोर्स, और उसने आप पर व्यंग जासा कुछ बना है, हाली म मुझे लगता है तीन-चार अपते या एक महीने पहले, क्या कह रहे हैं वो मेरे बारे में, मुझ में क्या खराबी है, नहीं वो बस कुछ एक तरह से आपकी नकल कर रहा था, और ये काफी मतलब मजाकिया लग रहा था, मुझे भी लगता है, सिर्फ एक नहीं, हजारों नक पहुचाता है, ये आपको फर्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि जतने ज़्यादा लोग आपके बारे में बात करेंगे, आपका उतना ही प्रचार होगा मैंने अपने आपको ऐसे बनाया है कि कोई क्या कहता है, चाहे वो मुझे भगवान कहें, या मुझे ठक कहें, उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं वही रहूंगा जो मैं हूँ, वो नहीं बतलेगा मैं ऐसा नहीं हूँ कि मैं जो हूँ वो लोगों की रायों से नहीं बना हूँ, अच्छी है बुरी, चाहे जो भी हूँ मैंने अपने आपको एक अलग तरह से बनाया है, जी, तो मैं जो हूँ, और जीवन का जो मेरा अनुभव है, उसमें कुछ भी नहीं बतलेगा, चाहे पूरी दुनिया एक ही चीज बोले, पर हाँ निश्चित ही, अगर काम के प्रभाव की बात की चाहें, तो ये चीजों को बेवजा ही कठिन बनाता है, क्योंकि हर तरह की बकवास हर जगा मौजूद है, ये ऐसा होता है, कि कई बार दर्वाजे बंध हो जाते हैं, फिर आपको उन्हें तोड़ना पड़ता है, इस तरह की समस्या हैं, दुनिया भर में वो प्रचार करते हैं, नेगिटिव प्रचा प्रचान में मुझे जबर्दर समर्थन प्राप्त है, और भारत में लगबग इतनी ही चंसंक्या में मेरे खिलाफ हैं, कोई बात नहीं, इस दुनिया में काम करने के लिए एक हिसा है, मुझे अश्चरह नहीं होता, क्योंकि देखिए कई सारे ऐसे लोग हैं, जिनके पास जिन्दगी में करने के लिए कुछ भी महत्वपूर नहीं है, वो बस किसी तरह से पैसा कमाना चाहते हैं, तो जहां भी ऐसा कोई मौका होगा, वो पिस्सू की तरह वहाँ चिपक जाएंगे, ठीक है, ये मुझे चोट नहीं पहुचाता, तो अगर वो ये चीज़े देखन मुझे यकीन है आप मेंसे ज़्यादतर यहीं चाहते हैं, तो क्या सब कुछ हो जाएगा, मैं ऐसा नहीं मानता, क्या हमारे सारे लक्ष पूरे होंगे, नहीं, कम से कम इस पीढ़ी में अगर हम कुछ कदम उठाएं, तो उमीद है अगली पीढ़ी और कदम उठाएगी, इस और ये लोग ऐसा नहीं चाहते, मुझे नहीं लगता कि वो नहीं चाहते, जादतर समय उन्हें नहीं पता होता कि वो कर क्या रहे हैं, खास तोर से मुझे नहीं पता आप किसकी बात कर रहे हैं, पर मुझे आश्चेर नहीं हुआ, अगर कोई influencer है, किसी भी तरह का influencer, मान लि हैं, तब भी आप ऐसा करते हैं, क्यों क्योंकि आप अपने घर में influencer हैं, जैसे ही आप एक नई जीवन को प्रभावित करने लगे, तो आप अपनी जिंदगी किसी तरह से बदलने की कोशिश करते हैं, जितनी संभव हो, तो अगर आप कितने? चार करोड, अगर आप चार कर और लोगों को प्रभावित कर रहे हैं, तो मुझे आशा है कि आप थोड़े और जिम्यदार बनेंगे, हलो, ये बहुत जरूरी है?